तो आज हम बात करेंगे Limit superior और Limit inferior के बारे में। किसी Sequence का Limit superior क्या होता है और उसका Limit inferior क्या होता है। पहले हम Definition देख लेते हैं। Limit superior की Definition क्या है? Let a n be a sequence of real numbers which is bounded above. ठीक है, अगर कोई Sequence है तो और बाउंडेड एबव है तब हम उस तरह से डिफाइन कर सकते हैं b one b two b n. अगर बाउंडेड एबव नहीं है, ठीक है, तो उसका Limit superior जो है वो हमारा इन्फिनिटी आ जाएगा। और अगर बाउंडेड एबव है तब हम इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं। डी, बी वन क्या आ जाएगा हमारा, supremum of a one a two इस तरह से। बी टू हम किस तरह से निकाल लेंगे, supremum निकाल लेंगे a two a three a four a n, इस तरह से जो पूरी Sequence दे रखी होगी। और बी एन जब हम निकालेंगे तो आएगा supremum of a n a n plus one इस तरह से। तो इससे हमें एक Sequence नई मिल जाएगी, वो होगी बी एन, जो कि हमारी मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग होगी। तो यहाँ पे हम जो Limit superior होता है ए एन का, उसको हम डिनोट करते हैं limit superior a n, limit n tends to infinity supremum of a n and is defined as infimum of b one b two b n b n plus one. इस तरह से जो है इस Sequence का हम Infimum ले लेंगे। तो क्या करना है कि Sequence के Limit superior के लिए पहले जो Sequence दे रखी हो उससे हमें b one b two b three इस तरह से फाइंड आउट कर लेना है और फिर ये जो Sequence आएगी उसका Infimum ले लेना है, तो हमें Limit superior मिल जाएगा। अब हम Limit inferior की बात कर लेते हैं। तो Limit inferior की Definition क्या दे रखी है, let a n be a sequence of real numbers which is bounded below. उसका हम जो है रिवर्स ले लेंगे, वहाँ पे बाउंडेड एबव था, यहाँ पे हम बाउंडेड बिलो लेंगे। अगर ये बाउंडेड बिलो ना होगा तो ये हमारा माइनस इन्फिनिटी पे इसका Limit inferior जो है वो माइनस इन्फिनिटी आ जाएगा। अब हम एक और Sequence डिफाइन करते हैं सी वन, जो किस तरह से infimum of a one a two a n a n plus one इस तरह से। सी टू हमारा किस तरह से आएगा, infimum of a two a three a n a n plus one, और इस तरह से एंथ जो टर्म आएगा वो Sequence का क्या आएगा, infimum of a n a n plus one और इस तरह से। और ये Sequence हमारी किस तरह से आ जाएगी, C n is monotonically increasing sequence. Now limit inferior of a n denoted by, इस तरह से Limit नीचे हम जो है बार लगा देंगे ए एन और limit n tends to infimum infinity infimum of a n is defined to be supremum of, इसका हम Sequence का supremum ले लेंगे। तो Limit superior के लिए क्या करते हैं हम, ये चीज़ हमें याद रखनी है कि यहाँ पे Limit superior के लिए पहले supremum लेंगे, फिर जो Sequence आएगी उसका Infimum लेंगे। Limit inferior के लिए जो है वो हम पहले Infimum लेंगे, उसके बाद में जो Sequence आएगी उसका हम supremum लेंगे। और इसको इस तरह से याद रख सकते हैं क्योंकि जैसे इसका नाम है Limit superior, ठीक है, और इसका नोटेशन हम ये अगर याद रखें limit n tends to infinity supremum of a n, Limit से हम Limit लिख याद रखेंगे, supremum से हम superior से हम supremum याद रखेंगे। तो इस तरह का जब हम याद रखेंगे तो हमें याद रहेगा कि हमें पहले ए एन का supremum लेना है, यहाँ पे Limit की जगह पर फिर हम Infimum लेंगे। और इसको हम कभी-कभी इस तरह से भी लिख सकते हैं, Infimum of supremum of A N, ठीक है। तो ये Definition थी। अब हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो यहाँ पे एक हमने sequence लिए A N is equals to minus one minus one by n one plus one by n. जब एन जो है ऑड होगा तब ये आएगा, एन अगर इवन होगा तो ये आएगा। तो अगर हम इस sequence को लिखें तो इसका ए वन क्या आएगा, ये हमारा ए वन हो जाएगा। वन हमारा ऑड है तो यहाँ पे हम इसकी वैल्यू पुट करेंगे n is equals to one, तो ये माइनस टू हो जाएगा। ए टू, टू हमारा क्या है, इवन है, तो one plus one by two. A three minus one minus one by n. A four, इस तरह से ये हमारा sequence जो है वो मिलती रहेगी। अब यहाँ पे एक चीज़ देख सकते हैं कि ये जो sequence है और ये यहाँ पे वन बाई एन जो है ये हमारी किस तरह की sequence होती है, डिक्रीजिंग sequence होती है। यहाँ पे ये ज़ीरो है, ये वन है, तो एन इज इक्वल्स टू अगर हम वन पुट करेंगे तो ये वन होगा, फिर टू पुट करेंगे तो ये वन बाई टू होगा, थ्री पुट करेंगे तो ये वन बाई थ्री होगा, और ये हमारी sequence किस तरह की हो जाएगी, मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग हो जाएगी। लेकिन जब इसमें माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग हो जाएगी। यहाँ पे क्या होगा, n is equals to one put करेंगे तो ये माइनस वन, टू पुट करेंगे तो ये माइनस वन बाई टू, और इस तरह से ये इंक्रीज करेगी। अब अगर ये वन बाई एन डिक्रीज कर रही है तो one plus one by n भी डिक्रीज करेगी, और ये इंक्रीज कर रही है तो माइनस की minus one by n increase करेगी। कोई भी sequence हो अगर वो इंक्रीज कर रही है तो इसमें अगर हम कोई भी कांस्टेंट ऐड कर दें तब भी ये sequence हमारी क्या होगी, इंक्रीजिंग ही रहेगी। तो बी वन हमें क्या लेना है, इसमें इसका supremum लेना है, ये A one A two A three इस तरह से दे रखा है। अब देखिए यहाँ पे ये हमारी डिक्रीज कर रही है, ये वाला टर्म्स जो है, और ये हमारा इंक्रीज कर रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसका जो अगर, अ, माइनस वाले का टर्म देखें तो इसका supremum क्या आएगा हमारा, जो ये मैक्सिमम जहाँ पर एन टेंस टू इन्फिनिटी जब हम कर देंगे, क्योंकि ये इंक्रीज कर रहा है तो supremum हमारा अपर बाउंड होता है, ठीक है। तो एन टेंस टू इन्फिनिटी करेंगे तो इस, इसके लिए जो supremum आएगा वो आएगा माइनस का वन, और ये हमारा जा रहा है डिक्रीज कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है, तो इसका मतलब इसका supremum क्या आएगा, एन इज इक्वल्स टू जो हमारी सबसे पहली वैल्यू आएगी।
तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ए वन हमारा माइनस टू है और ए टू हमारा one plus one by two है, इससे छोटा कोई भी टर्म नहीं है इसमें। और ये वाला टर्म जो है ये डिक्रीज होंगे, यानी ये डिक्रीज हो रहा है, ये डिक्रीज होगा, फिर इससे छोटा, फिर इससे छोटा। अब यहाँ पे देखो इसके दो पॉसिबिलिटी हैं। इस Sequence का जो सुप्रीमम अगर हम लें तो वो क्या आएगा हमारा माइनस का वन, इसका अगर हम सुप्रीमम लें तो ये आएगा हमारा one plus one by two. चूँकि एन इवन से स्टार्ट है तो हम टू से ही स्टार्ट करेंगे, तो ये आएगा और ये आएगा। अब जब ये Sequence में दोनों टर्म होंगे तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ये पॉजिटिव है, ये निगेटिव है, तो इसका सुप्रीमम क्या होगा, ये होगा one plus one by two. ठीक है, इस तरह से अगर हम बी टू फाइंड आउट करेंगे तो supremum of A two A three इस तरह से। तो अब यहाँ पे हम ए वन को स्किप कर देंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो जब सुप्रीमम लेंगे तो यहाँ पर भी यही हमारा सुप्रीमम आ जाएगा one plus one by two. इस तरह से अगर हम एंथ का सुप्रीमम लें, बी एन यानी निकालें, तो supremum of A N, A N plus one, इस तरह से अगर हम लेंगे तो यहाँ पर सुप्रीमम हमारा one plus one by N आएगा, क्योंकि निगेटिव जो है ना वो कभी नहीं आएगा सुप्रीमम में, क्योंकि जब पॉजिटिव नंबर एग्जिस्ट कर रहा है तो निगेटिव हम सुप्रीमम में नहीं ले सकते। ठीक है, तो इसका Limit superior क्या आएगा, इसका Infimum, ये जो Sequence आई है Sequence का Infimum. अब ये Sequence हमारी क्या है, डिक्रीज कर रही है, तो Infimum क्या आएगा, एन टेंस टू इन्फिनिटी यानी वन आ जाएगा। तो इसका Limit superior क्या आएगा, वन आ गया। अब अगर हम इसका Limit inferior फाइंड आउट करें, यानी सी वन सी टू पहले हम फाइंड आउट करेंगे, तो सी वन क्या है हमारा, Infimum of A one A two A three. अब यहाँ पे देखो ये हमारी Sequence किस तरह की है, ये वाली, ये हमारी इंक्रीज कर रही है, तो इसका जो पहला टर्म है ना वो क्या है, माइनस टू, उसका बाद में जो टर्म आएगा वो आएगा minus minus one by two, और वो किससे बड़ा होगा, माइनस टू जो है वो लेस देन होगा minus one minus one by two, odd है तो यहाँ पे वन बाई थ्री लेंगे हम। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि इसका जो Infimum होगा वो हमारा माइनस टू आएगा और इसका Infimum क्या आएगा, वन आएगा। अब अगर हम दो टर्म देखें तो उसमें एक माइनस का है एक प्लस का है, और अगर उसका हम Infimum देखें यानी लीस्ट बाउंड देखें तो वो क्या आएगा हमारा, माइनस का आएगा। तो इसलिए यहाँ पे जो सी वन आएगा वो हमारा माइनस टू आ जाएगा। सी टू हमारा क्या आएगा, सी टू हमारा उसके बाद में जो निगेटिव टर्म होगा, चूँकि ये इंक्रीज कर रहा है तो हम लोअर बाउंड ही लेते चलेंगे, minus two minus one by minus one minus one by three.
सी टू आ जाएगा minus one minus one by three और सी एन हमारा जो आएगा वो क्या आएगा, माइनस का one minus one by n. और इसका हम क्या करेंगे, सुप्रीमम लेंगे, और इसका सुप्रीमम क्या आएगा, एन टेंस टू इन्फिनिटी। चूँकि ये हमारी Sequence क्या है, इंक्रीज कर रही है, तो इसका supremum n tends to infinity पे निकालेंगे तो ये आ जाएगा माइनस का वन, यानी इस Sequence का Limit inferior क्या आ गया, माइनस वन। और Limit superior इसका क्या था, limit superior a n is equals to one. तो इस तरह से हम Limit superior और Limit inferior फाइंड आउट कर लेंगे। लेकिन यहाँ पे हमने जब Definition यूज़ की तो थोड़ा सा लेंदी पड़ा हमें, बड़ा पड़ा क्वेश्चन करने में, तो हम एक स्टेटमेंट जो है वो इस्तेमाल करते हैं। पहले हम क्या करेंगे कि Sequence के जो है वो सारे possible limit points find out कर लेंगे। Let L set of all limit points of a n, if a n is bounded above then supremum of L, यानी ये जो सेट ऑफ limit पॉइंट्स हैं उसका सुप्रीमम Limit superior हो जाएगा और उसका Infimum जो है वो Limit inferior हो जाएगा। और Limit पॉइंट, Limit पॉइंट जो है फाइंड आउट करना आसान होता है। Limit पॉइंट क्या होता है कि या तो हम अगर इस टर्म में दे रखा है तो एन टेंस टू इन्फिनिटी कर देंगे, और अगर जो है वो उसमें कोई भी टर्म ऐसा है जो रिपीट कर रहा है तो हम उस टर्म को भी Limit पॉइंट मानते हैं। ठीक है, तो सेट ऑफ Limit पॉइंट्स निकालना आसान है। अब यहाँ पे ए एन हमारा Sequence, सेम Sequence हमने ले रखी है, minus one minus one by n, one plus one by n. तो इसके Limit पॉइंट क्या क्या हो सकते हैं, एन टेंस टू इन्फिनिटी पे ये माइनस वन देगा, ये एन टेंस टू इन्फिनिटी पे वन दे रहा है, तो इसके Limit पॉइंट्स क्या क्या आ जाएंगे, एक तो वन आएगा, एक माइनस वन आएगा। अब इसका सुप्रीमम क्या आएगा, वन, तो ये Limit superior हो गया, और इसका Infimum क्या आएगा, माइनस वन, और ये Limit inferior हो गया। तो अब ये हमारे लिए आसान हो गया। एक और Sequence अगर हम लें, a n is equals to one comma one comma one by two comma one comma one by three comma one comma one by four comma one, इस तरह से ये हमने Sequence ली। ठीक है, अब यहाँ पे हम Sequence में देख सकते हैं कि वन जो है वो रिपीट कर रहा है, इस तरह से रिपीट करता रहा जा रहा है, तो इसका मतलब इसका Limit पॉइंट एक तो वन हो जाएगा, दूसरा ये one, one by two, one by three, one by four, Archimedean property से हमने इसको फाइंड आउट किया था कि जो है ये one by n term n जो है इसकी Limit क्या आएगी हमारी, Limit पॉइंट ज़ीरो आएगा, तो ये ज़ीरो, इसको हम ज़ीरो कॉमा वन लिख सकते हैं। तो अब यहाँ पे हमारा सेट ऑफ Limit पॉइंट्स क्या आया, एक तो ज़ीरो आया, एक वन आया, तो इसका सुप्रीमम क्या आएगा, Limit superior supremum आएगा वन, तो ये इसका Limit superior हो जाएगा, और Infimum क्या आएगा, ज़ीरो, तो ये Limit inferior हो जाएगा।
तो ये हमारे लिए आसान हो गया। अगर हम यहाँ पे Definition लगाएं तो पहले हम क्या करेंगे, इसका सुप्रीमम लेंगे, इसमें सुप्रीमम क्या आएगा वन, ठीक है। उसके बाद में फिर पहला टर्म स्किप करेंगे, फिर सुप्रीमम लेंगे, फिर वन आएगा, फिर सुप्रीमम लेंगे, फिर वन आएगा। तो इसमें जो है B one B two B three सारे वो जो है वो वन आ जाएंगे। और फिर जब हम उसका Infimum लेंगे तो हमें वन मिल जाएगा, वन का Infimum वन ही होगा। तो यहाँ पे Limit superior क्या आ जाएगा वन। और जब हम Limit inferior की बात करेंगे तो पहले हम Infimum लेंगे, Infimum क्या आएगा इसका, यहाँ पर हम पहला स्किप करेंगे तो ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, इस तरह से limit superior और Limit inferior definition से भी हम फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।